वजन कम करना हम सब का ही पैशन होता है और वजन कम करने के लिए हम सब excited वे बहुत जादा होते हैं कैसे ही गर्मी आती हैं हम उसका इंतजार कर रहे हूवते हैं कि गर्मी आते ही मैं 5 kg कम कर लूँगा 10 kg कम कर लूँगा लेकिन वो 5-10 kg कम कैसे होगा इस बारे में बात करते हैं असलाम लेकुम मैं हूँ जैनब गुंदल और आज हम बात करेंगे कि समर में हम अपना वेट लॉस कैसे कर सकते हैं उसका क्या डाइट प्लान होना चाहिए या वैसे ही वजन कम गर्मियों में हो जाता है सबसे पहले तो ये कि एक सोफा या एक शेयर पे बैठके आपका वजन कम बिल्कुल भी नहीं होगा आपको उसके लिए फिजिकली आक्टिव होना पड़ेगा लेकिन गर्मियों में हमरे पास बड़ा अच्छा बहाना होता है बाहर गर्मी बहुत ज्यादा है बाहर हुमिडि कर सकते हैं स्टेर्स क्लाइम कर सकते हैं बाहर जाके वॉक अगर करना चाहते हैं तो रात 10-11 बजे के बाद जो मौसम है वो बहुत बेहतर हो जाता है ये फजर के बाद आप अपना जो वॉक का टाइम है उसको प्रॉपर कर सकते हैं अब खाना किस टाइम खाया जाए उटन नाश्ते के maximum आदे घंटे बाद तक अपना नाश्ता कर लें। आप नाश्ते का जो time है वो time आपका maximum होता है आट, नौ या दस बजे तक. 10 बजे के बाद आपका नाश्ता जो होता है वो नाश्ता नहीं रहता वो बलके दुपहर के खाने में ये स्टाक में हम count करते हैं आपका time table बना होना उसको accordingly चलना बड़ा important होता है weight को कम करने के लिए हमारी जो body है उसका एक mechanism है हम उसको जो चीज़ decide करके बता देते हैं वो उसी के according काम करती है अगर आपने अपनी body को बता दिया है मैं डेली तुम्हें 10 बजे breakfast दोंगा तो वो next day enzymes जो है वो 10 बजे ही secret कर देगी अब नाशते में आप क्या खा सकते हैं इस summers जो है इस diet plan को follow करें और जो breakfast के options है वो ये हैं आप egg किसी भी form में ले सकते हैं चाहे वो boiled हो या बहुत सारे vegetables डाल के जो है वो उसको omelette type बना लें और उसके साथ एक brown bread का slice लें या 6 inches की रोटी जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरा option जो नाशते में आता है वो है आपका दलिया जो दलिया है उसको पानी में पकाएं और उपर से उसमें दूट डालें पहले से उसमें दूट ना डालें पहले दूट डालने से उसका जो काब लोड होता है वो बहुत ज्यादा हो जाता है तीसरा option और जो सबसे healthy और अच्छा option है वो यह है कि आप एक बाउल दही लें उसमें fruit का इस्तमाल करें fruit कौन से हो सकते है एपल हो सकता है पीछ हो सकता है उसको mix करें और उसको मीठा करने के लिए आप उसमें एक हजूर का इस्तमाल कर सकते हैं यह अपना breakfast करें अब बहुत सारे लोगों को आदत होती है नाश्ते में चाय जरूर पीनी है तो वो चाय का consumption जो है या नाश्ता करने के आदे घंटे बाद करें या नाश्ते में चाय पी लें और उसके बाद fruit और दही का इस्तेमाल कर लें अगर आपने नाश्ता 10 बचे तक कर लिया है तो आपका जो next snack होगा वो 11.30 तो 12 के दर्मियान होगा लेकिन अगर आप सो के ही उठ रहे हैं 11 बजे तो आप आपका ब्रेकफास्ट ही होगा लेकिन उस ताइब ब्रेकफास्ट आप प्रेफर करें कि आप fruit का ही कर लें ताके next आपका दिन जो है वो प्लान रहे और वजन easily कम हो सके दुपहर में जो आपने लेना है खाना उसमें आपने बहुत सारा जो salad है ग्रीन salad वो लेना है जिसमें खीरे हो सकते हैं अब लोगों का यहां पर बड़ा misconception आता है कि बोल कितना हो उसमें क्या लूँ कैसे खाऊं बोल जो है उसको एक चोटे size का ले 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 और उसी के according अपनी measurements करें अगर तो आपके पास measurements cup हो तो that's well and good अगर नहीं तो आप एक बोल decide कर ले जो के ना बहुत बड़ा हो ना बहुत छोटा हो उसी के according measure करके rice खाए जिसमें आपके rice जो है वो तकरीबन 15 से 16 tablespoons आ जाए उसके साथ दही भी आप उसी में खाए और उसी बोल के according जो है अपना salad भी ले इसके साथ आप किसी भी salad का रोटी के साथ इस्तमाल कर सकते हैं जब भी हम dieting करते हैं तो सबसे पहला सवाल हमारे पास यह आता है क्या मैं रोटी का इस्तमाल कर सकता हूं बिलकुल रोटी चावल खाके ही वजन कम करना है एक जो authentic रोटी का साइज हम बताते हैं अपने हैंड के साइज कर खाए 6 इंचिस और और 7 इंचिस जो है वो मर्दों के लिए आती है आप रोटी का इस्तमाल करें और उस रोटी के साथ आप किसी भी सालन का इस्तमाल सबजी का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप डाल का इस्तमाल कर रहे हैं तो डाल को आप चमच के साथ खाएं और उसके साथ जो है आप सैलिड का इस्तमाल कर लें डाल जो है वो इटसिल्फ अनाज है उसके स आप साथ बदाम, दो किश्मिश और दो अख रोट का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर नहीं तो यहां पे आप एक फ्रूट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं जो के दो आलो बुखारे तीन से चार खुबानी हो सकते हैं दिनर जो है यह बड़ा important पार्ट होता है हम पूरा दिन अपनी डाइट कर लेते हैं लेकिन जब दिनर की बारी आती है तो यहां पे आकर सब कुछ मैस हो जाता है और हमें समझ नहीं आती कि अब क्या खाया जाए दिनर में आपने जो बाहर से खाना है वो घर पे बणा लें दिनर प्रेफरेबली आपका बाहर से खाने का चिकन, मॉटन या BEEF ही दिल कर रहा होगा जिसमें बार्बी क्यू होगा, जिसमें आपको तिक्का बोटी पसंद आ रही होगी तो आप घर पे मारिनेशन करें, आपको इट लीस्ट पता होगा कि मारिनेशन में मैने मायोनीज या इस तरह की सौसेस फैटनिंग जो हैं वो इस्तमाल नहीं की तिका बोटी हो, आपका मसाले हो, चिकन, माटन बीफ आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसके साथ सालिड का इस्तेमाल करें कोशिश करें कि इस टाइम जो रोटी है वो अगर ले रहे हैं तो वो हाफ रोटी का इस्तेमाल कर लें अगर डाल का इस्तेमाल है तो डाल आप चमच से खाएंगे अगर बिर्यानी या पलाओ आपका बना हुआ है तो आप उसको 15-16 टेबल स्पून्स जैसे मैंने पहले कहा या एक बोल जो है वो आप उसका खाएं और उसके साथ आप ये कोशिश करें कि चिकन के जो पीसे से उनका जादा इस्तेमाल कर लें अब बहुत सारे लोगों को यहां पर ये मसला आता है कि उनको रात को दूद पीने की बहुत आदत होती है अगर तो आपको ब्लॉटिंग होती है तो आप इस टाइम पर दूद का इस्तेमाल बिलकुल ना करें ताके आपको ब्लॉटिंग ना हो सके लेकिन अगर आपको दूद से जो है वो रिलाक्सेशन फील होती है तो आप एक कप दूद का इस्तेमाल लाजमी तोर पे रात को दस बचे इस्तेमाल कर सकते हैं दूद हल्दी का इस्तेमाल बिल्कुल हो सकता है और वेट लॉस में जो ग्रीन टी होती है वो आपकी बहुत अच्छी फ्रेंड होती है और वो आपके weight loss में बहुत help करती है उसके साथ रात को walk जरूर करें खाने के फॉरण बात नहीं कम असकम 2-3 गंटे का gap दें और इन summers में 5-6 kg बहुत आसानी से कम करें healthy रहें, खुश रहें, thank you so much